तो कलिंदने रग्लेयरन कlement appears इस चप्टर में यानी उस टिशू के बारेमें जिसे आम लोग कहते यार को चौटर में इस चाप्टर परोड़न है कुकि इस को डीटेल में इस चाप्टर में पढ़नाओं ट नियुर्टे इस चाप्टर को मनें ब chef कुद की सब करना है implement subject to जो अंडरलाइन वर्ड है यह सब NCRT यह कह रहा है in human body the neural system and the endocrine system jointly coordinate and integrate all the activities of the organ so that the function in a synchronized fashion coordination is the process चलो इसको अब रोकते हैं इतना तक लेखो यह NCRT कहना चाह रहा है कि हमारे बॉडी में एक है neural system यानि brain और spinal cord वाली बाते जो एलेक्ट्रिक इंपल्स क्यारी करता है टूसरा एंडोक्राइन system जो क्या प्रोड्यूस करता है दोस्तों hormones क्या करता है प्रोड्यूस hormones ठीक है मैंने बताया था न एक होता है एंडोक्राइन ग्लैंड एक कौन सा होता है एक्जोक्राइन ग्लैंड याद आ रहा है बोलोगे हाँ एंडोक्राइन के अंदर क्या होते हैं hormones एक्जोक्राइन के अंदर क्या होते हैं enzymes अपने target के उपर जाते हैं hormones पूरे body में जाते हैं, यानि इनका effect पूरे body में होता है, और enzyme का effect किसी एक जगा पे होगा, इसी लिए exocrine के पास अपना एक, क्या होता है, cube, tunnel, है न, उस रास्ते को हम लोग क्या कहते हैं, दोस्तों, duct कहते हैं, इसी लिए exocrine होते हैं, duct वाले gland, और यह होते हैं, ductless gland, क्योंकि यह hormone को सिधा blood में डाल देते हैं, वो पूरे body में लेके चला जाता है, तो NCRT कहता है, यह hormones और यह neural control, यह नि, electric impulse, यह दोनों हमारे body को, coordinated manner में, एक साथ, हाना, काम करवाता है, तुम बोलोगे हां, यह तो बात सही है, हाना, बोलो दोस्तों, कोई दिक्कत, बोलोगे नहीं, कोई दिक्कत नहीं है, हाना, बताओ, नो दिक्कत सो, ठीक है, एक मिनट, येस, आगे बताइए, क्या कहता है, co-ordination is the process through which two or more organ interact and complement the function of one another, इसके लिए काफी अच्छा है कि एक एक जापल दिया है, नहीं दिया है, तो ध्यान से सुनो, exercise नाम का चीज़ सुने हो, तुम लोग, एक्सराइज सुने हो, एक्सराइज जब हम करते हैं, तो हाफने लगते हैं, यानि हमारा breathing rate बढ़ जाता है, कभी सोचे हो, ऐसा क्यूं होता है, जब हम exercise करते हैं, तो हमारा breathing बहुत तेज हो जाता है, क्यूं? क्यूंकि exercise के दौरान हमें चाहिए energy, क्या चाहिए दोस्त? Energy चाहिए, और energy कहां से आएगा? जब, हम oxygen का intake ज़्यादा करेंगे, oxygen का intake बढ़ाने के लिए, ज़्यादा का उल्टा हो गया साइंग, oxygen का intake बढ़ाने के लिए, हमारा brain क्या कहता है, lungs को, और उससे associated जो organs है, उसको बोलता है, कि भाई आजा, और मतलब जल्दी से, ready हो जा, start कर दे, breathing, brain यह order देता है, तो respiratory system activate होके, oxygen का demand बढ़ा देता है, उसी वक्त brain क्या बोलता है, जो muscles हैं, और जो, जहां पर store होता है, fat, उसको बोलता है, fat तू जल्दी-जल्दी convert हो जा, कहां पर, glucose में, किस में, glucose में, लेकिन fat बोलेगा, हम तो ऐसे convert नहीं होता है, तो बोलेगा, ठीक है, तुम्हारे लिए जो important hormone है, वो मैं भेज़ देता हूँ, तो यहां कुछ hormone आते है, उस fat को convert करवाते हैं, glucose में, कुछ enzyme भी आते है, of course, वो glucose फिर जाता है, cell में, oxygen भी आता है, और यहां से energy produce होता है, और हम exercise करते रहते हैं, बोलोगे हाँ, बात तो सही है, होता है कि नहीं होता है, बोलो, बताओ दोस्तो, यानि, oxygen का demand, glucose, इस सब का demand, एक साथ पूरा होता रहता है exercise के वक्त पर, breathing बढ़ जाता है, oxidation बढ़ जाता है, सब कुछ बर जाता है, यह कैसे हो रहा है, हमारा brain, सारे organs को, और इसके अलावा endocrine system, यानि hormones भी, यह क्या करता, सारे organs को एक synchronized fashion में, आदेस देता रहता है, कि यह करो, यह करो, यह करो, वो करो, यानि सब को साथ लेके, काम कर रहा है, यह नहीं कि पहले, oxygen बना के बेज देगा, फिर पता चला, दो दिन के बाद, glucose आ रहा है, ऐसे नहीं होता है, सब एक साथ, सब एक साथ होता है, नहीं तो, exercise नहीं कर पाएगी है, बोलोगे हां, बात तो सही है, तही है कि नहीं है, बताओ, यह सब आप, यह सब आएगी है, इसको थोड़ा और विस्तित रूप देते हैं, कभी कोई डान्स सो, इंडिया लीट्रिव डान्स या कुछ ऐसा डान्स सो, करके कुछ आता है ना कोई, कोई सो सब आता है ना, रोडाली तुम तो देखती रहती हो, क्या नाम है? मुझे क्या बता सोर? डान्स अंडिया डान्स करके मान लो कोई सो, ऐसा कुछ आता होगा, तो उस डान्स अंडिया डान्स सो में देखते हो गया, मतलब 4-5-10 बंदे आते हैं, खूब डान्स करते हैं, कोई एक साथ हाथ उठाता है, तो पीछे के भी चार बंदे उसी वक्ता हाथ उठाते हैं, पर ये जुकता है, तो सब जुकते हैं, देख रहो ना, मतलब एक तब गोडिनेटेट में, बोलता है ना, जजवी यार, ये को ओडिनेशन हमारे बोडी के अंदर भी देखने को मिलता है, इसको गाइड कौन कर रहा होता है, गाइड करता है हमारा निूरल नर्वस सिस्टम, कौन नर्वस सिस्टम, ये सिस्टम है, यानि और बहुत सारे ओर्गंस में इंवाल्व हैं, दूसरा, इंडोक्राइन सिस्टम, यानि हॉर्मोंस यहां पर, यहां पर इलेक्ट्रिक इंपल्स और यहां पर हॉर्मोंस, बोलो कोई दिकत, बोलोगा नहीं कोई दिकत लिए, हम लोग खुद बहुत तेज हैं, हो ना, अब देखो, नर्वस सिस्टम और एंडोक्राइन सिस्टम अर कॉल्ट इंटीग्रेटिव सिस्टम अफ दो बोड़ी, क्यूंकि दोनों एक साथ काम कर रहे होते हैं, अब जिनको स्टमक वाला याद है, डाइजिस्टिफ सिस्टम मैंने बताय था, उसमें मैंने बताय था, और बैक्स प्लेक्सस के बारे में याद आ रहा है, बोलोगे, आहां, याद तो आया, और बैक्स प्लेक्सस, मिजनर्स प्लेक्सस, याद आया, बोलोगे, हाँ, इसके अलबा गैस्ट्रीन, बोलोगे, हाँ, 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 याद आया, कहानी क्या था कहानी यह था कि जब हमारे पेट के अंदर खाना पहुंचता है जब हमारे पेट के अंदर खाना पहुंचता है तो यह जो और बैक्स प्लेक्सस है क्या है यह एक नर्व ही तो है नर्व का जाल चादर ना बिछा हुआ है पेट के ऊपर और बैक्स प्लेक्सस मे अई एक संदेश लेके आता है पेट के पास कि गस्टरीन hormone रिलीज लेकना रिलीज गस्टेञ्ट होता है यह रिलीज करवाता है एसियल को को बोलो मैं गलत हूँ क्या और यह क्या करता है वहाँ जो पैपसीनों प्रोतिं को डाइजस्ट करना इस्टार्ट करता है ऌरहाँ में गलत बोल रहा हूं में तो यह gastrin क्या है हार्मोन है कहां से आया है बताता हूं का मतलब ग्या होता है मैं प्लेकसच का मतलब किया होता है मैं बता दो मैट जानतो है चटाई जो बिचाते हैं सोने के लिए ऐसे ड़सी का बनाए जाता था था ना इसे ऐसे या नाडियल के धागों से एसे अड़े बनाते थे ना तो इसे को कहते है प्लेक्सस यह बहुत ही छोटे-छोटे fine neurons, nerve cell, लंबा लंबा, लंबा, लंचोटे चोटे, लंचोटे चोटे, लंचोटे चोटे, लिचारो तरफ से धब के रखे पेट के ओकर, इसे कहते हैं, प्लेक्सस, कौन से वाला? और बाक्सस, और एक को कहते है, मिजनर्स प्लेक्सस, बताईये दोस्तों, कोई दिकत? Madhu, any problem? No problem, very good, आगे आओ, nervous system, carries information in the form of impulses to the different parts of the body, high speed services are offered by the system, okay, मैं ये बोल रहा हूँ, nervous system जो है न हमारा, ये बहुत ही quick impulse को करी करता है, यानि अगर हमारे हाथ तक कोई information पहुंचाया न ब्रेन से, तो वो पलक जपकते ही पहुंच जाएगा, हाँ, hormones के तुरू अगर आएगा, तो उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, अगर hormones के तुरू आएगा, तो उसमें थोड़ा टाइम लग जाएगा, बोलो कोई दिकत? नहीं सूँ चलो आगे बढ़े, बोलो के हाँ सर बढ़ जाईए आगे बढ़िया, अब नीरल सिस्टम के बारे में बटाया घया है, नीरल सिस्टम क्या है, कैसे हैं? तो देख लो neural system क्या है system जब भी आता है न मतलब यानि एक दो और गंस उसमें अधोस्टिएटेड होते हैं देखो देखो the neural system of all animals is composed of किस-किस चीज के बना होता है ज्यान से सुनो highly specialized cell जिसे क्या कहते है neuron जानते ही हो neuron ही वो cell है जो electric impulse को carry करता है वो लोगे हास है body में हमारे अलग-अलग तरह के cells है cardiac cells है दिल वाले cell है लीवर वाले cell है skin में जो cell है नाखुन में cell है वैसे हमारे नर्व में भी cell है उस cell का क्या नहीं है neuron ठीक है which can detect receive and transmit different kind of stimuli stimuli मतलब होता है change stimuli मतलब क्या होता है change हमारे आस पास के environment में जो change होता उसे stimuli कहता है जो हमारा body या तो chemical form में या electric form में receive करके transfer कर देता है वो लोगे ठीक ओके अब electric form में रहता है तो इनके बीच में potential difference भी होता है बहुत कम होता है बताएंगे आगे दिए the neural organization is very simple in lower invertebrates for example in hydra it is composed of network of neurons hydra क्या होता है दोस्त हाइडर एक एनिमल है है और याद आ रहा है बोलो कि हाँ याद आ रहा है किसमें था इसमें अलग-अलग जैसे पाहिस होता है जैसे पौरी फेरा फाहिल शीलंट रातरा फाहिलम ही डेट एरिया इसके अलवा होता है आर्था पोडर्ण हनद उसके नॉ तो मैं बोल रहा हूं को ओर डिटा काुठ डेटा में living हम लोग्डी कहते है वतिक योड्र curly कॉलम या तो दिखने लगता है या तो होता है ठीक है और इन से पहले वाले जितने भी organism है उन्हें कहते इन वर्टी ब्रेट्स क्या कहते दोस्त इन वर्टी ब्रेट्स इनमें पीछे हड़ी नहीं होता है तुम बोलोगे अच्छा अच्छा तो उनमें ये सिंपल फॉर्म में पॉता है जब हम गानच बैस में पाए जाते हैं यह नेरल नेंूरल श्स्ट में बढू है संप्लीजम पाए जाते हैं अंप्लाउड में लें हम इनवर्ट्स O gen इसे कहते हैं हम लोग प्यार से प्लाटवर्म क्या कहते है दोस्त फ्लाटवर्म इसमें भी एक इग्जामपल है पता है किसका एग्जामपल है यह इसे कहते है प्लाटी हलमिंथिस में ठीक है और यहां पे गुच्छे यानि group of neurons या cytons present होता है जिसे कहते गैंगलिया गैंगलिया के बारे में और भी detail में बताएंगे क्या कहते हैं कोई बात नहीं अभी सुन लो तो यह है प्लैनेरिया प्लैनेरिया के अंदर पाया जाता है यानि brain का development brain का विकास अगर तुमसे पूछे नीट में कि मैं या ब्रेन का विकास कहां से हुआ है तो बोलो के platy helaminthus कहां से platy helaminthus बोलो को जालीक टीक, ओके, the vertebrates have more developed neural system, यह बात सही है, जो vertebrates होते हैं, उनमें neural system बहुत ही ज्यादा developed हुटा है, हमने बोला ठीक, बहुत अच्छी बात, अब human neural system को हम पढ़ाने से पहले, मैं सोच रहा हूँ, क्यों ना तुम्हें neurons के बारे में बताने, क्या कहते हैं दोस्त, neurons के बारे में पहले जान लोगे, तो यह कहानी अच्छा होगा, चलो neurons से पहले यही समझ लो, आओ, human neural system, तो human neural system को मैं पहले ऐसे डिवाइड करना चाहू उमू, खो हम हो, जो वाँ, brain है, जब चाप्टर brain के चल रहा तो brain ही होगा ना, मुझ्य, यह ना सबसिए, सर्कौन निकला आप ने सर्कल निकला, पहाँ से महां से सबागान से सर्टों. कोई नि सुनों तो मैं जो बोल रहा हुं एक तो हमारा उपर में नहीं और ब्रेज के ठीक हमारे जो पीछे mind का हंगा है नो दोस्तों देखो दिखाता हूं पीछे जूँसरी के से ऑड़ी में पीच ओ बीच यानि हमारे पीछे जो हड़ी है जिसे कहते है वर्टीब्री या वर्टीब्रल कॉलम उसके बीच ओ बीच जो पंच ऑफ न्यूरॉंस गुजरता है उसे क्या कहते है क्या कहते दोस्तों किसी को अगर अगर किसी को नाउट आएगा तो पूछोगे तो मैं बोल रहा हूं यह और यह अंदर लुक्या दोस्त पूछो पूछो मादूरी मा टाइप करो question तब तक मैं यह लिखता हूं मैं यह बोल रहा हूं कुछ नहीं तुमने hand raise किया था ना इसलिए दाउन कर दो hand देखो मैं यह बोल रहा हूं इस brain में भी bunch of neurons बैठा है तुम बोलोगे हाँ sir बैठा है इसे कहते है कितने लोगों को समझ आया इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आया समझ आया समझ बहुत अच्छी बात आगे बढ़े तो इस brain को और spinal cord को हम लोग कहते है cns क्या कहते है cns इसका फुल फॉर्म होता है central nervous system यह central neural system जो भी लिखना चाहिए central nervous system तो तुम बोलोगे सब central nervous system यानि brain हो गया और spinal cord तो जवाब है yes central nervous system उस पार्ट को कहते हैं जहां information process किया जाता है यानि तुमको चोट लगा है तो वो brain ही feel कर पाएगा अगर तुमको को तूट जाता है तो लोगों के लिए बहुत निकत होता है वह रीर के हड़ी तूटने की वज़े से उसके बीच से जो यह दौर रहा है ना spinal cord यह injured हो जाता है और यह injured अगर हो गया तो लोगों को कभी लखवा मार जाता है बॉनी का कोई पार्ट काम नहीं करता क्योंकि यह क्या है खालता है cns जैसा ब्रेंड वैसा इसा इस पाइनल को बोलो हाया ना बोलो भाई तोनों इंसान को बहुत इंपोर्टेंट है ना सथ वेरी बहुरी इंपोर्टेंट इसलिए दोनों को cns कहते हैं दोनों जगह information प्रोसेश होता है लोग समझते सिर्ट ब्रेंड ना दोनों है अगर ब्रेंग को तुम मैनेजर कहते हो ना ओमकार तो इस्बाइनल कॉ डेप्यूटी मैनेजर को तो वह भी तो कुछ अपना डिसीजन लेगा उसके पास में तो कुछ अधिकार होगा ना प्रफश्व किसी किसी के स्पैनल कॉलम का बात बोल रहो जो हड्डियों के बीच बजरता है और वह को कहते हैं और उसके बीच के नियूरल पार्ट को कहते हैं लोग हमें सब्सक्राइब करते हैं पीछे चोट लगता है नोग बोलते आए यार इस पाइनल कॉड में चोट अडे नहीं मुन्ना वह अब मुझे एक बात बतां मेरे सर में चोट लगेगा तो मैं क्या बोलूंगा मेरे ब्रेन के अंदर जो मतलब मेरे ब्रेन में चोट लगा यह बोलेंगा नहीं नहीं और मेरे फोट लगा वैसे आ एक कोई नहीं बोन वाले चैप्टर नहीं बताएंगे बोन वाले चैप्टर में तरह कि अब यहां से कुछ-कुछ नर्व निए ध्यां से सुनों बहुत path लेके आएगा कुछ भी करें हमें इससे कोई लेना देना नहीं वो नर्व जो brain से directly attached है सुनिये वो नर्व जो brain से directly attached है उसे कहते cranial nerve क्या कहते है cranial nerve बोलो कोई दिखत बोलो गए नहीं ये सब क्या है cranial nerve समझ में आया cranial nerve किसे कहते हैं ये बहुत tough topic है मैं पहले ही बता दू और detail में पढ़ना पड़ेगा सवाल आता है तो इसे कहते cranial nerve cranial nerve वो नर्व है जो brain से directly attached है तुम बोलोगे ठीक उसके बाद कुछ नर्व होते हैं जो spinal cord से directly attached होते हैं लो ऐसे इस नर्व को हम लोग कहते इस पाइनल नर्व क्या कहते हैं दोस्तों इसे कहते हैं स्पाइनल नर्व और ये नर्व बहुत important है जब डॉक्टर बनोगे तब कहते चलें यह होते हैं स्पाइनल नर्व ठीक है और श्पाइनल नर्व का संख्या होता है दोस्तों 31 पेर, 31 इधर और 31 इधर से लिए बोलो कोई दिक्कत, अरे बोलो भाई यह कोई दिक्कत है, अब सल्मान खान को जो प्रॉब्लम है ना, थोड़ा सा बस जानकारी के लिए बता देते हैं, ऐसे कोई इक्छा नहीं है मेरा ब हो गया, ओमकार, तुम बोलोगे सर यह नाम तो काफी डरावना है, है ना, नाम तो काफी डरावना है, हाँ, तो डरावना वरावना कुछ नहीं है, क्रेनियल नर्व जो है ना, यह क्रेनियल नर्व, इसमें पच्वा नंबर का जो नर्व होता है ना, बारा पेर है ना, एक इसलिए नाम है जानकारी के लिए बता लो गैने चोड़के बता दीजिए तो पच्वा जो नंबर का नर्व होता है न मुरुनाली यह ट्राइजेमिनल नर्व यह हमारे चहरे को कंट्रोल करता है फेसियल एक्स्प्रेसंस को रेगुलेट करता है यह वाला और सल्मान खान का चहरा देखना अभी एक बहुत या पता नहीं क्या कुछ आ भी रहा तो एक साइड का उसका थोड़ा दिक्कत में दिखेगा और ऐसा लगेगा फेस देखना उसको उसके इसी नर्व में प्रॉब्लम है इस लिए इस बिमारी को कहते है ट्राइजेमिनल नूरेल जिया उसके क्रेणियल नर्व के पांच में प्रॉब्लम है फिफ्ट क्रेणियल नर्व बोलो कोई दिक्कत बोलो कि नहीं को निकलता और हमारे फेस पे आता है चहरे को चहरे के इस्प्रेस्शन को रेगुलेट करता है अरे समझ में आया थोड़ा बहुत है अब मैं कुछ और बताना चाहूंगा देखो क्या मैं बताना चाहता हूं दोस्तों यह क्या है मदूरी मार्यू अर्यू गेटिंग इट ब्रेने वल सर तो पूच इलाते रहो है ना मैंने बताया ही था अगर गटिट गॉटिट हो रहा तो पूच इलाते रहो देखो यह क्या है दोस्त पर मुझे कुछ नहीं है अरे उसके पास है पूच ब्रेन और यह क्या फ्रेंज एस्पाइनल कोड ठीक है मैं बोलता हूं यह इतना इंपॉर्टेंट है कि तुम सोच में नहीं सकते हो चुकि यह बहुत इंपॉर्टेंट है यहां पर ध्यान से सुनियों जैसे मैं बता रहा हूं वैसे ही सुनते जाना है मैं बोल रहा हूं इधर कोई इन्व सकते हैं यहां इन्वालेंटरी ऊरंग आप होतो इंपुडली अपने अप्रगन तुम्हारे कंट्रोल में नहीं है। जैसे की तुम जब खाना खाते हो तो तुम तुम अपने इच्छा से digestion नहीं करोगे, वो अपने आप होगा, दिल का धरकन तुम्हारे control में नहीं है, ब्लेड का flow तुम्हारे control में नहीं है, तुम कुछ नहीं कर सकते, तुम्हारे mouth के अगर नीचे खाना चला गया, तो peristalsis भी अपने आप होगा, तो ऐसे organs, ध्यान से जो हमारे control में नहीं होते हैं, which are not in our control, is called involuntary organs, और ऐसे organs जो हमारे control में होते हैं, उसे कहते हैं, जैसे की skeletal muscles, हम चाहे तो अमकार को पटक-पटक के, गिरा-गिरा के मारेंगे, क्या, अरे कर सकते हैं के नहीं कर सकते हैं, क्यों, क्योंकि हाथ-पाउँ करना हमारे bus के बात ह है, वो होता है, voluntary, लेकिन अगर मैं बात करूँ, glands का, glands, कोई glands से hormone बनेगा, नहीं बनेगा, वो मेरे control में नहीं है, body organs, यह हमारे control में नहीं है, वो काम करेगा कि नहीं करेगा, अपने brain control, बोलो कोई दिक्कत, बोलो के नहीं, तो ध्यान से सुनो, brain से कुछ signal, brain से कुछ signal, य यहां भी आते हैं, तुम बोलोगे हैं, तो brain जो signal लेके जाता है, brain जो signal लेके जाता है, इसको, एक स्कान रुको, हाँ, दोस्तों, ध्यान से सुनो, अभी जो ट्रिक बताएंगे न उस ट्रिक से तुम खेल जाओगे, चाहते हो, खेलना चाहते हो, बताओ भाई, कोई रिस्पॉंस नहीं देता, मज़ा नहीं है, यह बताओ, तुम इस चाप्टर को पढ़ रहे हो, देखो, तुम इस involuntary organ को पढ़ रहे हो, या brain और spinal cord, इस चाप्टर में क्या पढ़ रहे हो, तुम बोलोगे, इन दोनों को तो नहीं ही पढ़ रहे हैं, हम तो इसी को पढ़ने के लिए हैं, इस चाप्टर में क्या कहते हो, तो इसको हमने reference माना, सुन लो, ट्रिक, इसको हमने क्या माना, reference माना, और यहाँ से कोई चीज जाता है, reference point से अगर कोई चीज जाता है, तो क्या मैं उसके लिए exit word यूज कर सकता हूँ, तुम बोलोगे, आराम से, उचलते कूझते आप यूज कीजिए, तो ऐसा तार, तार मैं बोल रहा हूँ, जान बुचके, अभी तार ही समझो, ऐसा तार या ऐसा nervous, nerve, जो information को brain से दूर लेके जाता है, उसे कहते है, efferent nerve, क्या कहते है, efferent, E और E for exit, देख रहो, E और E for exit, देख रहो दोस्त, बोलोगे, अच्छा हाँ, ये इसलिए trick था, हाँ, E से exit होता है, efferent, efferent nerve fiber क्या करता है, brain से दूर लेके जाता है, बोलोगे, ठी बहुत अच्छी बात, जबकि, efferent वाला क्या करता है, अच्छा, यहां से भी लेके जा सकता है, spinal cord से भी लेके जाएगा, लेके जाएगा, लेके जाएगा, तुम बोलोगे, हाँ, spinal cord से भी लेके जाएगा, इसमें कोई दिख्टर में, दोनों ही केस में क्या μолेंगे, क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे, efferent लिए और दूसरा कोई नाम हो सकता है, हम बोलेंगे, हाँ, दूसरा नाम हो सकता है, इसी efferent को हम लोग प्यार से कहते है, motor nerve क्या कहते है motor nerve बोलो कोई दिक्कत यह motor nerve को हो या efferent को हो यह सब brain या spinal cord से दूर लेके जाते हैं चाहे voluntary के पास ले जाए या involuntary के तुम बोलोगे ठीक समझ आ गया कुछ नर्व क्या करते है voluntary organ से brain के पास या spinal cord के पास औरेंज वाला देख रहो यह लेके आ रहा है यह आता है आना हिंदी में क्या कहते आना देखो ऐसे लिखेंगे ना आना तुम बोलोगे हां तो ए देखो पहला इसका ए यानि एफरेंट आ रहा है देख रहो इस पेलिंग में अंतर यहां इसे स्टा ना इफएरेंट हैं इफरेंट हो गया रही है बोलो समझा आ रहा है दोस्तों भोलोगे हएैं यही से दूसरा विख यह कहते क्या क्या है तेनसरी घृयन simpler किसे जाके दिखते हो, कोई दिखते हैं। मोटर नर्व, सिंसरी नर्व तो मोटर नर्व क्या करता है? CNS, इस पूरे पाट को हम क्या कहते हैं दोस्त? तुम बोलोगे स dönों को तो मिलाके CNS ही कहरे थे, इन दोनोंと मिलाके क्या कहते थे? CNS तो cns से जो दूर लेके जाता है cns से जो दूर लेके जाता है उसे कहते efferent e efferent या फिर motor nerve और जो इसके पास लेके आता है उसे कहते sensory या फिर efferent spelling देख लो a और इसका था e जाता है जाता है जाता है जाता है तो पढ़ेंगे ना तभी बच्चे एंस अप एंस रेजवेज कर लें तीक है आओ अब जड़ा पी एनस वियनस का क्या लपड़ा है जड़ा यह सब समझे क्या है पाइड वाइट वोर्ड में समझाते है कि इसो तु समझ लो ना फिर है बटाईये ना फिर तो सनो मैं बोल रहा हूं मुरु ना यह सी नस और सी इनस में कोन आता हो उनका है सिय एनरां में कौन आता है सब अज़द बच्चे बताएं इनकों यह इनको प्रोसेसिंग सुछनाह सोंसाना किसी चीज़ कासा करना तो या तो ब्रें या तो इसके हैं तो यह नो भागी मैं係 अब क्या होगा ते यहां फिट्ड से लिख रहा हूं वॉलेंटरी ओर्गन में क्या लिख रहा हूं वॉलेंटरी ओर्गन ऑ міतलब होता हुआ जल्दी बोलो जो हमारे इसे की स्के मसम्सलस को हमारे एंड और हम चलते हैं इसे वह हमारे कंटरोल अपिर टुम बोलोगे हां इंवोलान्टरी मसल्स this क्यों लें एंवौंटरी ठीक है, यह ले लिए involuntary, कोई दिक्काइब की? बोलोगो नहींद, मैं बोल रहा हूँ CNS से सुनू, मैं बोल रहा हूँ CNS से कुछ नर्व फाइबर इधर जाएगा, CNS से कुछ नर्व फाइबर इधर जाएगा, तुम बोलोगे ठीक है तर बेज दीजे, यह दोनो नर्व फ अभी अभी आपने दो चीज़ बताया था एक बताया था cranial nerve एक बताया था spinal nerve तो क्या इन दोनों को भी PNS बोल सकते हैं तो जवाब है yes इन दोनों को आप क्या बोलोगे PNS बोलोगे और अभी आपने बताया था motor और अभी आपने बताया था sensory क्या इनको भी बोल सकते है PNS तो जवाब है yes आप इनको भी बोल सकते हो PNS बताओ कोई दिक्कत बोलोगे नहीं कोई दिक्कत नहीं तो PNS होता है जो central nervous system से associated है लेकिन तुम्हारे मन में एक सवाल आएगा कि सर ये वा वाले पार्ट से associated है और ये वाला तो involuntary से तो हम बोलेंगे हाँ बात तो सही है तो इस ब्लू वाले के लिए हम एक special नाम देते हैं देखो इस ब्लू वाले PNS यह है PNS ही बट इस PNS का special नाम दे देता है SNS क्या दे देते हैं दोस्त SNS somatic nervous system क्या नाम दे देता है इसका somatic nervous system बोलो कोई दिक्कत तो तुम बोलोगे कि सर somatic nervous system PNS का ही पार्ट है जो की voluntary organ से associated है बोलो समझ आया की नहीं आया बोलो कि हाँ समझ आ गया जबकि involuntary से associated वाले को हम कहते ANS क्या कहते ANS या फिर VNS क्या कहते ANS या VNS फुल्फर्म होता autonomic nervous system क्या होता autonomic nervous system यह हमारे कंट्रोल में होता ही ऑ्टोनॉमिक nervous system या VNS के लिए हम वर्ड यूज करते है visceral nervous system जो हमारे visceral organ जो पेट के अंदर organs है उनको जो कंट्रोल करता विसरल nervous system तो तुम बोलोगे सर यह भी एक PNS का ही पार्ट है लेकिन यह involuntary पार्ट को कंट्रोल रेगुलेट करता है हम बोलेंगे हां तो CNS से जो directly attached होते उन्हें क्या कहते है PNS और PNS कितने तरह के होगे दो तरह के एक एनस और एक क्या हो गया SNS SNS voluntary से associated है एनस involuntary से associated है बोलो हाया ना बोलोगे जी जी बिल्कुल बिल्कुल हां कि ना ठीक है अब हम SNS के भी पार्ट बनाना चाहते हैं एनस दोस्तों दो तरह का होता है कितना दो तरह का एक होता है पैरा सिंपैथेटिक चलो आगे बताते हैं एनस जो नर्व है ना यह भी कितने तरह के होते हैं दो तरह के होते हैं एक होता है पैरा सिंपैथेटिक सम्पैफिटिकन स्व्यस смотр coherent कुछ देख लेन멍ा कहीं कुछ गन्थ होचता है को इन्य स्प पैफेटिक एक होता है एक ड्रकार सिंपेफिटिक एक है सिंपैफिटिक थे फैर्रेस पैस पैफिटिक क्या होता है indiana Chin कर रहा है यानि अभी हम खाना पीना खा रहा है ना डाइजेशन हो रहा है अपने आप तो उसमें ए एनस का ये वाला पार्ट काम कर रहा है तुम बोड़ोगे ठीक लेकिन कुछ emergency situation अगया कुछ emergency situation और फ्लाइट इसके लिए वर्ड यूज किया जाता है उस कडिशन में सींपफैटिक यूज़ होता है यह एमर्जंसी कंडिशन में यह bolo दोस्तों थोड़ा बहुत समझ आया कम इसके लिए दा था कैसे उल्हा था था फैट और फ्लाइट था णा पाइट 원래 कि लड़ो या मरो लड़ो या मरो फ़ाइट और फ्लाइट यानि भागो भागव या तो लड़ो वहाँ तो emergency situation जब आता है या तो डर के भाग जाओ वहाँ से या तो लड़ो उस situation में ये वाले नर्व काम कर रहे होते हैं मैं फिट्से बता दू CNS जहां information process किया जाता है PNS जो associated है CNS से CNS कितने तरह के होता है दो तरह के एक होता SNS एक होता ANS SNS voluntary organ से associated है जो हमारे control में होते है voluntary organ हमारे control में होते है उसको impulse कौन provide करवाता है SNS और जो involuntary वाले है उसको कौन पहुँचाता है ANS ANS भी दो तरह के होता है एक normal condition में जो काम करेगा वो normal में कौन काम करता है parasympathetic और जो emergency में काम करता है उसका क्या नाम होता है sympathetic क्या नाम होता है दोस्तों sympathetic अब इसी चीज़ को हम लोग एक बाद Alan के module से पढ़ेंगा तो मिलते हैं next class में अबद़ के लगाल